हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ IAS के हिंदी यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है Abhishek Kumar और आज की इस क्लास में बेसिकली हम वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स को अर्थात पश्चिमी तटीय मैदानों को कवर अप करेंगे। यहां पर सबसे पहला जो हमारा अध्याय रहेगा ये कच्छ और काठियावाड़ का रहेगा। अब मैं एक मैपिंग के थ्रू आपको बताऊंगा कि एक्चुअल में वेस्टर्न, वेस्टर्न coastal plain को हमने कितने पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। उससे पूर्व मैं आपको बता दूं कि जो हमारा टॉपिक चल रहा है इसका नाम है तो भारत के तटीय मैदान। और यहां पर भारत के तटीय मैदानों को समझने के संदर्भ में सबसे पहले हमने स्टार्ट किया था ईस्टर्न coastal plain, जिसमें हमने उड़ीसा के तटीय मैदान अर्थात यहां पर उत्कल तट और फिर उत्तरी सरकार जिसको हम आंध्रा तट के नाम से जानते हैं, और फिर तमिलनाडु के कोरोमंडल तट के बारे में अध्ययन किया। याद रखें ये पूरी series UPSC CSE point of view से काफी इंपॉर्टेंट है। अर्थात यहां पर I think मुझे नहीं लगता कि इतनी डिटेलिंग में अभी तक यूट्यूब पर किसी ने कंटेंट दिया है, तो मैं इस पूरे कंटेंट को UPSC CSE point of view से कवर अप कराने का प्रयास कर रहा हूं और मैं पूरी इंडियन ज्योग्राफी आपको सिलसिलेवार तरीके से कवर अप कराऊंगा। बस मेरी रिक्वेस्ट इतनी है कि आप इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स देकर जाएं और साथ में ज्यादा से ज्यादा लाइक करें। जितना ज्यादा एंगेजमेंट रहेगा मुझे उतना ज्यादा मोटिवेशन मिलेगा ऐसे ही और कई वीडियोस को बनाने के लिए। तो याद रखें कि यहां पर UPSC CSE mains point of view से मैं इसको कवर अप करा रहा हूं, प्री के हिसाब से भी है, परंतु ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये स्टेट पीसीएस के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये स्टेट पीसीएस के लिए भी उतने ही खासा इंपॉर्टेंट है, बल्कि आपको एक extra in depth knowledge in videos से मिलेगा। चलिए प्रारंभ करते हैं। यदि आपको इन वीडियोस की पीडीएफ चाहिए हो तो आप geography by Abhishek Kumar Telegram channel से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ में हमारे P to I batches launch हो चुके हैं, जो कि शाम को छह बजे से मेरी ज्योग्राफी क्लास वहां पर चलती है। आप एकेबी लाइव कोड के साथ इनका पार्ट बन सकते हैं और अपनी UPSC की जर्नी में इस ज्योग्राफी जो कि टफ माना जाता है सब्जेक्ट है ना, को बहुत ही इजी मैनर में समझने का प्रयास कर सकते हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं। अब यदि यहां पर हम देखें तो आज का टॉपिक है हमारा वेस्टर्न coastal plain. और यदि वेस्टर्न coastal plain को हम समझने का प्रयास करें तो याद रखें कि भारत में इन वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स का एरिया कहां से लेकर कहां तक है। तो बेसिकली यदि मैं आपके साथ एक जानकारी साझा करूं कि यह है हमारे इंडिया का मैप, और अकॉर्डिंग टू इंडिया का मैप सबसे ऊपर आपको दिखाई देता है हिमालय वाला रीजन, हिमालय से नीचे आपको दिखाई देता है नॉर्थ इंडियन प्लेन अर्थात that is उत्तर भारत का विशाल मैदान। Then इसके बाद पेनिनसुलर इंडिया, और पेनिनसुलर इंडिया के ईस्टर्न एंड वेस्टर्न पार्ट में अर्थात पूर्वी और पश्चिमी भाग में आपको दिखाई देते हैं क्या, बेसिकली यह है वेस्टर्न coastal plain अर्थात पश्चिमी तटीय मैदान, और यहां पर आपको दिखाई देगा ईस्टर्न coastal plain जिसको हमने ऑलरेडी ही कवर अप कर लिया है। अब आप मेरी बात ध्यान से सुनिएगा कि यहां पर इस मैप को मैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से कंप्लीट करूंगा, कि एक्चुअल में कहां पर क्या है। कारण यह है कि फिजियोग्राफिकल डिवीजन में अब कुछ ही चैप्टर हमारे रह गए हैं, जैसे कि लाइक आइलैंड बचा हुआ है ना, और आइलैंड के अलावा अब जो छोटे मोटे चैप्टर रहेंगे, क्योंकि यहां से अब ह्यूमन ज्योग्राफी का पार्ट आपका स्टार्ट हुआ है, यानी कि लाइक सॉइल, सॉइल के पश्चात रॉक और साथ में ट्रांसपोर्टेशन की हम बात करेंगे, तो ये सब ह्यूमन ज्योग्राफी के चैप्टर सब रहेंगे। तो यहां पर मैं नेक्स्ट वीडियो में इसको कवर अप कर दूंगा कि कहां पर क्या है, यानी कि एक मास्टर मैप के थ्रू। अब यहां पर देखिएगा कि हम बात कर रहे हैं एक्चुअल में पेनिनसुलर इंडिया के दोनों ओर मौजूद ईस्टर्न और coastal plain की। तो आज हमें जिस मैप की आवश्यकता है वो मेनली coastal plain, वो भी वेस्टर्न coastal plain का है। तो चलिए समझने का प्रयास करिएगा कि मैंने सबसे फर्स्ट वीडियो में ही आपको बताया था कि एक्चुअल में यदि आप देखेंगे तो जो वेस्टर्न coastal plain है ये कच्छ से लेकर कहां तक विस्तृत है, तो gujarat के कन्याकुमारी तक आपको विस्तृत दिखाई देता है। परंतु यदि इसमें हम बात करें तो इसको अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से जाना जाता है, लाइक जैसे कि हमने उड़ीसा वाले चैप्टर में अध्ययन किया था। तो सबसे पहले यदि आप आते हैं तो gujarat के पास आपको दो तट दिखाई देंगे, इनको कॉल किया जाता है, एक है कच्छ तट और एक आता है काठियावाड़ तट। जब आप उससे नीचे आते हैं तो यहां पर काठियावाड़ तट के समीप ही आपको एक एरिया दिखाई देता है जिसे कॉल किया जाता है पोरबंदर तट, यानी कि यहां पर पोरबंदर तट। अभी मैं इसको मैं बड़ा करूंगा तो वहां पर आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। देखिएगा यहां पर कौन कौन से हैं, तो ये आते हैं हमारे कच्छ और काठियावाड़। नीचे आता है महाराष्ट्र से लेकर गोवा तक, यहां पर आपको दिखाई देता है इस एरिया में बेसिकली गोवा, तो कच्छ से लेकर गोवा तक का एरिया कहलाता है कोंकण तट। जब आप इसी से नीचे आते हैं तो कन्नड़ तट, और ये आता है हमारा मालाबार तट। अब एक सेकंड मैं इसको नोट डाउन कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो सके। तो यहां पर याद रखिएगा कि सबसे ऊपर आपको दिखाई देते हैं कच्छ और काठियावाड़ तट जो कि gujarat में स्थित है, फिर दिखाई देता है कोंकण तट, फिर आपको दिखाई देते हैं कन्नड़ तट, एंड then आपको दिखाई देते हैं क्या, मालाबार तट, जो कि अलग अलग राज्यों में, जैसे कि यदि हम कच्छ और काठियावाड़ की बात करें तो ये आपको दिखाई देंगे gujarat वाले रीजन में। इसके पश्चात यदि हम महाराष्ट्र और गोवा तक की बात करते हैं तो ये आते हैं हमारे कोंकण तट, कर्नाटक में कहा जाता है कन्नड़ तट, और फिर नीचे आएंगे केरला में तो इन्हें कॉल किया जाता है मालाबार तट। अब आज का जो हमारा टॉपिक है ये है कच्छ और काठियावाड़ क्षेत्र को लेकर, अर्थात वह तटीय क्षेत्र जो कि बेसिकली स्थित हैं gujarat वाले रीजन में। याद रखें कि जब हम कच्छ रण की बात करते हैं तो यहां पर इंपॉर्टेंट बातें तो बहुत सारी हैं, परंतु सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज है वो आता है इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, कि एक्चुअल में इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, यानी कि इसकी हिस्ट्री पर यदि हम जाते हैं तो वो भी हमारे कंटेक्ट के हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। और ये हिस्ट्री आप बेसिकली पढ़ते हैं अपने सब्जेक्ट में, हिस्ट्री वाले में, और साथ में आपको पढ़नी होती है ज्योग्राफिकल एरिया में भी। अब यदि ज्योग्राफिकल एरिया के अकॉर्डिंगली इसको हम ओवरलैप कराते हैं दूसरे सब्जेक्ट के साथ, तो याद रखें कि अच्छा आप मेरी बस दो मिनट बात सुन लीजिएगा, ये बात मैं लिखता नहीं हूं, क्लियर। तो याद रखें कि जो कच्छ रण वाला भाग है ये कालांतर में और वास्तविकता में ये प्रायद्वीपीय भारत का भाग नहीं है, पर बल्कि यदि मैं नाइनटीन, 1947 से पहले जाता हूं तो 1947 से पहले यह माना जाता था कि यह भाग वास्तविकता में पेनिनसुलर इंडिया अर्थात that is प्रायद्वीपीय भारत का ये भाग है। 1947 से हमको एक कड़ी निकलकर सामने आती है कि भाई ये जो भाग था ये पठारी भाग है, है ना, ये माना जाता था, और जो सिंध प्रांत वाला भाग है ये मैदानी भाग है। विभाजन में यह कड़ी सामने आई कि भाई मैदानी भाग दिया जाएगा किसको, पाकिस्तान को। मोर लेस मोटे आधार पर बात कर रहा हूं, हिस्ट्री की क्लास नहीं चल रही है, कारण ये है, क्लियर। और इसी प्रकार जो पठारी भाग है वो आएगा भारत के एरिया में। इसीलिए यदि आप देखेंगे तो यह जो कच्छ रण वाला भाग था ये भारत के हिस्से में आया, परंतु विभाजन के पश्चात हमको मालूम चलता है कि एक्चुअल में यह भाग भारत का है ही नहीं, अर्थात यह पठारी भाग नहीं है और ना ही यह मैदानी भाग है। ये कैसा भाग है, द्वीपीय भाग था। बाद में प्रायद्वीपीय भारत में प्रवाहित होने वाली नदियों ने यहां पर अवसादों का जमाव किया और अवसादों के जमाव के द्वारा यहां पर जो एक द्वीप रहा होगा वह अवसादों के जमाव के द्वारा भाग बन जाता है किसका, पेनिनसुलर इंडिया का। अब यह बात सामने आई हमें उन्नीस सौ सैंतालीस के पश्चात, परंतु जब तक हो गया था विभाजन और मैदानी भाग के रूप में सिंध प्रांत हमने दे दिया था किसको, पाकिस्तान को। तो फिर याद रखिएगा कि यह प्रायद्वीपीय भारत का भाग नहीं है। अब उस पर डिस्प्यूट चला, परंतु डिस्प्यूट का कोई हल नहीं निकला, है ना, और हल निकला तो वह भारत के कंटेक्स्ट में निकला, यानी कि भारत के ही पक्ष में आया। अब बात यह इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद रखना है, बात यह इंपॉर्टेंट है कि भाई यह कच्छ रण वाला भाग वास्तविकता में प्रायद्वीपीय भारत का भाग है नहीं। हम मान जरूर रहे हैं आज, परंतु कालांतर में यह प्रायद्वीपीय भारत का भाग नहीं था, यह एक द्वीपीय क्षेत्र था और नदियों के द्वारा लाए हुए अवसादों के निक्षेपण से फिर बाद में ये किसका भाग बना, पेनिनसुलर इंडिया का। और इसका डायरेक्टली कनेक्शन है इंडिया पाकिस्तान डिस्प्यूट के साथ, इंडिया पाकिस्तान विभाजन के साथ। Is that clear? यदि आप यहां पर देखते हैं तो gujarat वाले एरिया में, यानी कि यहां पर इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड इतना ही था। अब यदि आप इस gujarat वाले एरिया में देखते हैं तो याद रखें यहां पर आपको दिखाई देते हैं उष्णकटिबंधीय घास के मैदान। ये कई बार आपकी टेस्ट सीरीज में और कई बार UPSC में भी ये बात पूछी गई है। यहां पर आपको उष्णकटिबंधीय घास के मैदान दिखाई देते हैं और याद रखिएगा कि उष्णकटिबंधीय घास के मैदान किस एरिया में पाए जाते हैं, तो वह क्षेत्र जो कि शुष्क और अर्ध शुष्क जलवायु वाला क्षेत्र होता है, परंतु इनके नेम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। याद रखें कि यहां पाए जाने वाले उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों को कॉल किया जाता है बन्नी घास के मैदान, बन्नी घास के मैदान। और यहां पर उष्णकटिबंधीय घास के मैदान पाए जाते हैं। That is, आप यहां पर क्लियर बोल सकते हैं कि सर यह क्षेत्र वास्तविकता में शुष्क और अर्ध शुष्क जलवायु वाला क्षेत्र है। एक तो शुष्क वा अर्धशुष्क जलवायु वाला क्षेत्र है। सेकेंड बात कि यहां पर और क्या-क्या पाया जाता है, तो याद रखिएगा कि यह पूरा क्षेत्र अपने नमक उत्पादन के लिए जाना जाता है, है ना। यहां पर नमक उत्पादन के लिए एक विशेष प्रकार के दो कुबड़ वाले ऊंट का प्रयोग किया जाता है, जिन्हें कॉल किया जाता है बेसिकली खराई ऊंट। मैं स्लाइड चेंज कर लेता हूं। तो जब आप यहां पर आएंगे तो याद रखें यहां पर यह क्षेत्र जाना जाता है मेनली किसके लिए, अपने नमक उत्पादन के लिए। तो यह क्षेत्र नमक उत्पादन से संबंधित है। और सेकंड बात कि यहाँ पर नमक के उत्पादन के लिए एक विशेष ऊंट का प्रयोग किया जाता है, जिसे कॉल किया जाता है बेसिकली खराई ऊंट। भारत में कितने प्रकार के ऊंट आपको विद्यमान दिखाई देंगे, तो याद रखिएगा पूरे संपूर्ण भारत में आपको कुल मिलाकर नौ प्रकार के ऊंट दिखाई देते हैं। इनमें से इन नौ प्रकारों में से लगभग आपको दो प्रकार अकेले gujarat वाले रीजन में दिखाई देते हैं। और ये दो प्रकार कौन से हैं, तो एक आता है कच्छी ऊंट जो कि कच्छ वाले एरिया में पाया जाता है, और एक आता है खराई ऊंट जो कि बेसिकली मौजूद होता है कहां पर, इसी कच्छ वाले एरिया में। अर्थात बेसिकली यदि हम देखें तो ये जो खराई ऊंट है ये वास्तविकता में दो कुबड़ वाला ऊंट है, है ना। और साथ में इसी gujarat वाले रीजन से कुछ आगे अरेबियन सी वाले पोर्शन में आपको कुछ छोटे मोटे द्वीप देखने के लिए मिलेंगे, और इन्हीं द्वीपों के द्वारा इन्हीं द्वीपों के द्वारा नमक उत्पादन किया जाता है, और फिर इन ऊंटों का सहारा लिया जाता है किसके लिए, उस नमक को भारतीय भूमि तक लाने के लिए। तो याद रखिएगा कि ये जो खराई ऊंट है, है ना, ये कई बार चर्चा में भी रहता है, कई बार इसका मजाक भी उड़ाया जाता है। कारण यह है कि ये एक तैरने वाला ऊंट है, यदि आपको याद हो, है ना, ये तैरने वाला ऊंट है। यानी कि अब आप सोचें कि राजस्थान में जो ऊंट, सॉरी राजस्थान में जिस ऊंट को हम रेगिस्तान का जहाज कहते हैं वह तैर रहा है। यह कई बार ये कंफ्यूजिंग पॉइंट हो जाता है, ये UPSC में पूछा भी गया है कि भाई ऐसा ऊंट जो तैरता है और बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो याद रखिएगा ये gujarat वाले एरिया में आपको देखने के लिए मिलेगा। अब आगे बढ़ते हैं, है ना। मैंने आपको बता दिया कि नौ प्रकार के ऊंट हैं, इसको मैंने नोट डाउन नहीं किया है, परंतु हाँ ये नौ प्रकार के ऊंट पूरे इंपॉर्टेंट नहीं है, केवल और केवल gujarat वाले एरिया में जो ऊंट पाए जाते हैं उनके बारे में आप याद रखें। अब ये जो खराई ऊंट है इसके बारे में आप थोड़ा सा नॉलेज गेन करें। ये जो खराई ऊंट है वास्तविकता में यह समुद्री वनस्पतियों को अपना भोजन बनाता है, अर्थात इसका मुख्य आहार क्या है, तो समुद्री वनस्पतियां। और साथ में ये पानी में तीन से चार घंटे, सॉरी दो से तीन घंटे तक पांच से छह किलोमीटर तक लगातार कंटिन्यू के तैर सकता है। और ये समुद्री वनस्पतियों के बारे में आप जानते हैं, इनमें मेन आती हैं मैंग्रोव वनस्पतियां। और वर्तमान में यह जो खराई ऊंट है यह खतरे में है, यह है इसका एनवायरमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू, अर्थात पर्यावरणीय तथ्य। ये वर्तमान में खतरे में है, अर्थात ये तेजी से खत्म हो रहा है। और खतरे में होने का इसका मेन रीजन क्या है, क्योंकि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था ना कि उड़ीसा वाले रीजन में आप क्या पाएंगे कि भाई यहां पर मैंग्रोव का प्रबंधन किया जा रहा है, परंतु जब आप अदर स्टेट में देखते हैं तो यहां पर मैंग्रोव का प्रबंधन नहीं हो रहा, अपितु मैंग्रोव वनों को काटकर sea facing flat, sea facing hotel अर्थात इंफ्रास्ट्रक्चर यहां पर खड़ा किया जा रहा है। इसका परिणाम यह है कि इन ऊंटों का जो नेचुरल हैबिटेट, सॉरी, इन ऊंटों का जो खाना है अर्थात जो भोजन है यह इनको नहीं मिल पा रहा है। That is यहां पर मैंग्रोव वनों की एक तो कटाई, मैंग्रोव वनों की कटाई यहां पर इसका एक मुख्य कारण है, मैंग्रोव की कटाई। और दूसरा है, इसी में आप मिलाकर लिख सकते हैं औद्योगिकीकरण। अब मैंग्रोव की कटाई आई है तो आप आपस में इसको इंटरकनेक्ट भी कर सकते हैं कि भाई जब मैंग्रोव की कटाई होगी तो मैंग्रोव की कटाई के द्वारा औद्योगिकीकरण, क्लियर, मैंग्रोव की कटाई के द्वारा आप वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर, सॉरी, वहां पर आप विभिन्न प्रकार की इंडस्ट्री भी लगाएंगे, होटल्स भी बनाएंगे, फ्लैट्स भी बनाएंगे, है ना, यानी कि कुल मिलाकर इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पर आप खड़ा करेंगे। और इसके द्वारा एक और पॉइंट यहां पर आता है कि भाई यहां पर हम जेटी का निर्माण करते हैं, और ये जेटी क्या होती है, यानी कि यहां पर जेटी का निर्माण के द्वारा भी आप इसको खतरे में डाल देते हैं। अब इंपॉर्टेंट बात यह आ जाती है कि भाई जेटी क्या है, तो आपने त्रिकोणाकार पत्थर देखे होंगे ना, मुंबई वाले सीन में आपने ये त्रिकोणाकार पत्थर देखे होंगे, तो इनको बेसिकली क्या कॉल किया जाता है, जेटी। अब ये जेटी करते क्या है, तो समुद्र से आने वाली लहरों को, लहरों का ये बेसिकली पावर कम कर देते हैं। और पावर कम कैसे, तो यहां पर समुद्री लहरें आएंगी, यदि मान लीजिए डायरेक्टली टकराती हैं किससे, किसी तटीय क्षेत्र से, तो ये ज्यादा विनाश करेंगी। तो यहां पर ये त्रिकोणाकार पत्थर या फिर त्रिकोणाकार चट्टान रूपी संरचना जब किसी क्षेत्र में स्थापित की जाती है तो समुद्री लहरें आती हैं, इनसे टकराती हैं और इनका प्रभाव कम हो जाता है। और प्रभाव कम होने के परिणाम स्वरूप ये उतनी अधिक क्षति नहीं पहुंचा पाती जितनी अधिक ये पहले पहुंचाती। तो याद रखिएगा कि हर तटीय क्षेत्र में जेटी का निर्माण किया जाता है और जेटी के निर्माण के लिए आवश्यक यह है कि भाई वहां पर मौजूद पहले वनस्पतियों को काटा जाए, और जब वनस्पतियों को कट किया जाता है तो इसका भोजन नष्ट होता है, और जब भोजन नष्ट होता है तो फिर इसकी लगातार लगातार आप पाएंगे कि जनसंख्या में गिरावट आती रहती है। सेकंड बात कि जब आप इसी में आगे बढ़ते हैं तो एक और बात कही जाती है कि यह ऊंटों की इकोटोन प्रजाति है। क्लियर। अब ये ऊंटों की इकोटोन प्रजाति क्या होती है, तो बेसिकली याद रखिएगा कि जहां पर ऊंट शुष्क क्षेत्रों में आपको निवास करते हुए देखने के लिए मिलते हैं, परंतु इकोटोन प्रजाति वो रहती है जो कि एक से अधिक हैबिटेट में निवास कर सकती है। क्लियर। ऊंटों की इकोटोन स्पीसी है और ये रह कहां पर सकती है, तो यह है बेसिकली समुद्र में, और साथ में ये आपको निवास करती हुई देखने के लिए मिलेगी राजस्थान वाले थार के मरुस्थल में भी। यानी कि ऐसा जरूरी नहीं है कि केवल और केवल ये समुद्र में ही रहे, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि यह शुष्क क्षेत्रों शुष्क क्षेत्रों में भी निवास कर सकती है, प्लस यह समुद्री या फिर तटवर्ती क्षेत्रों में भी निवास कर सकती है। That is clear. अब चलिए, ये था आपका इस इकोटोन प्रजाति अर्थात इस खराई ऊंट के बारे में इंट्रोडक्शन, और यहां पर जितनी जानकारी थी मैंने आपको प्रोवाइड कराई। अब हाँ, एक और एसेंशियल बात आपके लिए कि भाई यहां पर मैंने आपको बताया था कि आईयूसीएन एक संस्था है जो कि बेसिकली कार्य करती है विभिन्न प्रकार के जीवों के संरक्षण के लिए। इसका फुल फॉर्म होता है International Union for Conservation of Nature. और वर्ल्ड में ऐसी कोई भी स्पीसी, चाहे वो वनस्पतियों की हो या फिर चाहे वो जानवरों की हो, यदि उसको वर्तमान में खतरा है तो उसको बचाने का प्रयास करती है यह आईयूसीएन। अब जैसे ही यह टाइटल देती है तो उसके संरक्षण और संवर्धन की जिम्मेदारी इस आईयूसीएन अर्थात International Union for Conservation of Nature की हो जाती है। और वो विभिन्न प्रकार के स्टेटस भी देती है। टोटल नंबर ऑफ 9 स्टेटस आपको देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि critically endangered, endangered, vulnerable, least concern, है ना। तो ये अकॉर्डिंगली उसको आवश्यकता किसकी है या फिर उसको कितने संरक्षण की आवश्यकता है, इस बात पर डिपेंड करता है। यदि मान लीजिए बहुत ज्यादा संरक्षण की आवश्यकता है तो लीस्ट कंसर्न हो जाएगा, क्रिटिकली वनरेबल हो जाएगा, है ना। मैं इस पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि आईयूसीएन में ये स्टेटस होते हैं, ये किस प्रकार दिए जाते हैं और साथ में ये इनमें कार्य क्या क्या होते हैं आईयूसीएन की तरफ से और किसी क्षेत्र में जिस क्षेत्र में ये पाए जा रहे हैं उनकी तरफ से। तो चलिए यदि हम इसका आईयूसीएन स्टेटस देखते हैं तो अभी इसका आईयूसीएन स्टेटस निकल के आता है एंडेंजर्ड। परंतु यदि मान लीजिए आप मेरा वीडियो 4 से 5 महीने बाद देख रहे हैं और साथ में यदि मान लीजिए आप एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और आवश्यक रूप से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो एक बार इसको क्रॉस चेक जरूर करिएगा, है ना। हो सकता है कि जब तक आपका एग्जाम हो, जब तक यह आईयूसीएन स्टेटस चेंज हो जाए। Is that clear? चलिए वापस आते हैं इस कच्छ के रण में, और कच्छ के रण को यदि हम देखें तो याद रखें, अब मैं यहां पर एक मैप बनाना चालू कर रहा हूं। उससे पूर्व आप एक और बात ध्यान रखें कि इसी कच्छ रण वाले पार्ट में आपको विश्व का सबसे साफ और सफेद रेत का मैदान देखने के लिए मिलेगा, दैट इज मांडवी बीच। यानी कि ये मांडवी बीच अब हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, जरा आप सुनिएगा। ये पहली बात तो विश्व का सबसे साफ और सफेद रेत वाला मैदान है, सॉरी बीच है, दैट इज वाई ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। नो, है ना, ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा इसलिए क्योंकि आपसे पूछा जाएगा कि बताइए मांडवी रेत में, सॉरी मांडवी बीच में इस रेत के सफेद होने का क्या कारण है। तो जब ये क्वेश्चन किया जाए ना तो याद रखिएगा कि इस वाले एरिया में कुछ प्रवाल जीव आपको देखने के लिए मिलेंगे और इन प्रवालों की मौजूदगी के कारण प्रवाल उपस्थित हैं और प्रवालों की उपस्थिति के कारण यहाँ की जो रेत दिखने के लिए मिलेगी आपको कुछ सफेद देखने के लिए मिलेगी। क्लियर? तो यहां पर व्हाइट रेत का या फिर व्हाइट सैंड का ये बीच निकल के आता है। ये एक और लास्ट इंपॉर्टेंट बात थी, सफेद रेत व साफ बीच है ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा। इज दैट क्लियर बच्चों? अब आगे की ओर आते हैं। अब मैं यहां पर एक माइंड मैप ड्रॉ करता हूं आपके सामने, है ना, पूरे के पूरे कच्छ के रण को अब हम विथ मैपिंग समझने वाले हैं। यहां पर आपके लिए इंपॉर्टेंट बात यह रहेगी कि बच्चों जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो यहां पर आप अपने साथ एटलस लेकर जरूर बैठें और एटलस में वो मार्किंग जो मैं आपको बता रहा हूं कंपलसरी वे में उसको मार्क करते जाएं। और यदि कोई क्वेश्चन होता है तो आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं मेरे टेलीग्राम हैंडल पर, अर्थात यहां पर जो ज्योग्राफी बाय Abhishek Kumar मैंने पहले ही बताया था, आप टेलीग्राम में सर्च करेंगे तो मेरा चैनल आएगा आपके सामने। यहां पर geography by Abhishek Kumar Telegram channel पर आप मुझसे ऐड भी हो सकते हैं और इस पूरे वीडियो की आप पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि आपको नोट्स बनाने की बनाने की भी आवश्यकता नहीं है। ये पूरे नोट्स आपको मेरे टेलीग्राम हैंडल पर प्रोवाइड करा दिए जाएंगे आफ्टर दिस वीडियो। अब चलिए वापस आते हैं। यदि मैं नेक्स्ट स्लाइड लेता हूं तो यहां पर याद रखें कि अब मैं gujarat का मैप यहां पर ड्रॉ करने वाला हूं। यानी कि सबसे पहले यदि हम देखें तो यहां पर प्रारंभ होता है यह दैट इज कच्छ वाला एरिया। कच्छ वाले एरिया से जब आप नीचे की ओर आते हैं तो यहां पर आपको दिखाई देता है एक्चुअल में यह है काठियावाड़ वाला क्षेत्र। नीचे की ओर आते हैं तो यहां से अब प्रारंभ होता है क्या, एमपी वाला रीजन। Is that clear? अब देखिएगा यहां पर कौन कौन से सागरीय क्षेत्र और कौन कौन से महासागरीय क्षेत्र आपको नजर आएंगे। तो दैट इज ये है हमारी कच्छ की खाड़ी। क्लियर? ये पूरी है हमारी कच्छ की खाड़ी। जब आप नीचे की ओर आते हैं तो यहां पर आपको देखने के लिए मिलेगी खंबात की खाड़ी। अब जैसी मैं मार्किंग बता रहा हूं वैसे यदि आपके पास एटलस रखा हुआ है तो आप मार्किंग कर लीजिएगा, अदरवाइज कोई बात नहीं है, आप डायरेक्टली पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। यह है कच्छ की खाड़ी और यह है काठिया सॉरी यह है खंबात की खाड़ी वाला पोर्शन। अब यदि आप इस एरिया में बेसिकली आते हैं तो यहां पर कहां पर, तो इस एरिया में यहां पर आपको कुछ क्रिक देखने के लिए मिलेंगी। और कौन सी है ये क्रिक, तो जरा एक सेकेंड, सबसे पहले अब मैं इसको रफ नहीं करता हूं, यहीं पर मैं डायरेक्टली बनाता हूं। इस एरिया में आपको कुछ क्रिक्स देखने के लिए मिलती हैं और ये क्रिक क्या होती हैं, तो जब सागरीय क्षेत्र में उठने वाली विभिन्न प्रकार की लहरें किसी स्थलखंड को हिट करती हैं तो हिट करने के क्रम में ये जिस क्षेत्र में हिट कर रही हैं, अर्थात जिस क्षेत्र को टच कर रही हैं, वहां पर कुछ गैप बन जाते हैं, या फिर मैं यूं कहूं कि भ्रंशों का निर्माण हो जाता है। यानी कि जैसे ये दो उंगलियों के मध्य यदि मैं यहां पर gujarat वाला एरिया बनाता हूं तो थोड़े से ऐसे इस टाइप का जो भाग रहेगा ना, है ना, इस टाइप के भाग को नाम दिया जाता है क्रैक। और ये बनता किसके कारण है, तो समुद्री लहरों के द्वारा इसका निर्माण होता है। तो इस एरिया में बेसिकली आपको कुछ क्रैक देखने के लिए मिलेंगी। ये कौन कौन सी है, तो सबसे ऊपर आपको दिखाई देती है सरक्रिक यहां पर आपको नजर आएगी सरक्रिक। सरक्रिक के बाद एक काम करता हूं, हाँ यहीं पर लिखता हूं, सबसे ऊपर आपको नजर आएगी सरक्रिक, सरक्रिक के बाद कोरी क्रिक और कोरी क्रिक के बाद आपको गोदाई क्रिक देखने के लिए मिलती है। तो ये किसका भाग है? ये बेसिकली आपको नजर आते हैं, बेसिकली आपको नजर आते हैं इस gujarat वाले पार्ट में, और gujarat में भी कहां, तो कच्छ के रण वाले एरिया में। और यहां पर ये जो आपको क्रिक दिखाई दे रहा है अर्थात that is sir creek, ये डायरेक्टली कनेक्टेड है भारत पाकिस्तान सीमा विवाद से। अर्थात यहां पर मैंने अभी आपको बताया था ना कि इसी का संबंध भारत पाकिस्तान सीमा विवाद से भी था, है ना। परंतु ये एकमात्र स्थान अभी, सॉरी एकमात्र तो नहीं, अब यहां पर ये एक स्थान बचा है जिस पर विवाद चल रहा है। अब विवाद की क्या बात है भाई, पाकिस्तान की हरकतें बीच-बीच में सामने आ जाती हैं, यानी कि यहां से एक जियोपॉलिटिकल एंगल भी आपको देखने के लिए मिलेगा और साथ में इसका इकोनॉमी से टच भी आपको अब देखने के लिए मिलेगा। किस प्रकार, तो दो मिनट आप वेट करिएगा, मैं एक एक करके मैपिंग के थ्रू यहां पर एक एक बात पर डिस्कशन करने वाला हूं। चलिए वापस आते हैं। यदि आप ऊपर की ओर जाते हैं, चलिए हो जाएगा इतना एडजस्ट, ओके, शायद आपको दिख रहा होगा, इज that clear? अब चलिए आगे आए हम, तो इसी वाले रीजन में अर्थात ये जो कच्छ का रण वाला भाग है, एक्चुअल में यहाँ कच्छ रण कहां पर है, तो याद रखें कि इस पूरे एरिया को बेसिकली कॉल किया जाता है कच्छ रण, और यहां पर इसको हमने दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, एक आता है ग्रेट कच्छ रण और एक आता है लिटिल कच्छ रण। ये जो मैं अभी ड्रॉ कर रहा हूं ये है हमारा ग्रेट कच्छ रण, और यहां पर आपको पीछे की ओर देखने के लिए मिलेगा लिटिल कच्छ रण। और ऊपर से एक नदी आती है, कौन सी है ये रिवर, तो बेसिकली इसे कॉल किया जाता है, एक सेकेंड, इसे कॉल किया जाता है लूनी नदी। और ये लूनी नदी अपना मुहाना कहां बनाती है, तो याद रखिएगा बच्चों, ये लूनी रिवर अपना मुहाना बनाती है एक्चुअल में इस ग्रेट कच्छ रण वाले पोर्शन में, that is Luni river. और लूनी रिवर के बारे में मैंने आपको अरावली माउंटेन वाले चैप्टर में कवर अप दिया था कि एक्चुअल में इसका ओरिजिन कहां से होता है, तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि इसका ओरिजिन कहां से होता है या किसके समानांतर प्रवाहित होती है, और समानांतर प्रवाहित होते हुए यह एक्चुअल में इसके सबसे निकटतम सिटी अर्थात नियरेस्ट सिटी कौन सी है, जरा आप मुझे ये बात बताइए। इसकी भी मैं नेमिंग कर देता हूं कि यह है हमारा कच्छ रण वाला पोर्शन है ना, जिसमें यह है हमारा ग्रेट कच्छ रण, यहां पर लिटिल कच्छ रण, और लिटिल कच्छ रण में एक नदी है जो कि अपना मुहाना बनाएगी और इसे कॉल किया जाता है बेसिकली मच्छू नदी। उतनी विशालकाय तो नहीं है, परंतु याद रखिएगा ये पूछा गया क्वेश्चन है कि यहाँ पर कौन सी नदी अपना मुहाना बनाती है। कई बार ये माना जाता है कि बनास नदी अपना मुहाना बनाती है, परंतु याद रखें कि हमारे अकॉर्डिंगली ये बनास रिवर किसकी सहायक नदी है, तो ये सहायक नदी है बेसिकली चंबल की सहायक नदी। तो यहाँ पर मच्छू रिवर है जो कि अपना मुहाना इस लिटिल कच्छ रण में बनाती हुई मिलती है।
आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ने पर अब देखिएगा आप इसी एरिया में आपको दो नेशनल पार्क भी देखने के लिए मिलेंगे। और कौन से हैं ये दो नेशनल पार्क, तो यहाँ पर मैं बनाता हूँ। ये इस एरिया में आपको मिलता है नारायण सरोवर, यानी कि एक है नल सरोवर और एक है नारायण सरोवर, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट यही हमारा नारायण सरोवर नेशनल पार्क आपको मिलेगा। तो यहाँ पर मैं एन डिकोड करता हूँ, यह है हमारा Narayan Sarovar national park. Just a second, तो इसको मैं यहाँ पर नोट डाउन कर रहा हूं कि ये जहां पर एन लिखा है ना मैंने, ये ब्लू कलर से एन, क्लियर। तो और ब्लू कलर से लिखने के बाद मैंने यहाँ पर इसको यूं प्रकार से मार्किंग की है। तो ये है बेसिकली हमारा नारायण सरोवर, नारायण सरोवर नेशनल पार्क। ठीक है, अब आप मुझे बताएंगे कि ये नारायण सरोवर नेशनल पार्क किस लिए जाना जाता है। कमेंट सेक्शन में मैं इसके आंसर की अपेक्षा आपसे कर रहा हूं। ये राष्ट्रीय उद्यान है एक प्रकार का, क्लियर। और क्या यहां पर नल सरोवर भी है, यह भी मैं आपसे आंसर चाहूंगा। Is that clear? और ये पूरा आता है कहां पर, कच्छ, ग्रेट कच्छ रण के दक्षिणी भाग में, क्लियर है। मच्छू नदी आपको शायद नहीं मिलेगी एटलस में, तो उसकी प्रॉब्लम नहीं लेना आप, यानी कि टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। यहां से आप डायरेक्टली पढ़ सकते हैं कि एक नदी है मच्छू रिवर, जो कि अपना मुहाना बनाती है कहां पर, लिटिल कच्छ रण में। अब याद रखिएगा कि यह है कच्छ का रण वाला पोर्शन और यहां पर आता है खंबात की खाड़ी। ये एक्चुअल में यहां पर आपको दो कोस्ट देखने के लिए मिलेंगे। सबसे पहले तो इस वाले कोस्ट को नाम दिया जाता है, that is ये जो मैंने ब्लू कलर से यहां पर ड्रॉ कर रखा है, यह है पोरबंदर। और पोरबंदर से आप क्या समझे, जो भी समझे बिल्कुल सही है, क्लियर। यानी कि महात्मा गांधी की जन्म स्थली का एक नाम आता है पोरबंदर। और सेकेंडरी आपको यहां पर एक और कोस्टल एरिया देखने के लिए मिलेगा, दैट इज कॉल्ड क्या, इसे कॉल किया जाता है बेसिकली गहरवार तट। ये हमारा गहरवार तट, और नीचे आपको देखने के बाजू में आपको देखने के लिए मिलेगा पोरबंदर तट। इसकी भी नेमिंग कर देता हूं। और इन दोनों के मध्य में आपको एक एरिया आकर मिलेगा, और ये एरिया कौन सा है बेसिकली, तो याद रखें इसे कहा जाता है, ये हमारा कांडला बंदरगाह। अब याद रखिएगा भारत को कांडला बंदरगाह बढ़ाने की जरूरत क्यों पड़ी थी, इसे कॉल किया जाता है विभाजन का पुत्र। ठीक है, ये कांडला बंदरगाह को बेसिकली कॉल किया जाता है विभाजन का पुत्र। और ऐसा क्यों है, क्योंकि भारत को कांडला बंदरगाह बसाने की ही आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि भारत ने खो दिया था कराची बंदरगाह। क्लियर, अर्थात यहां पर जो सऊदी अरेबिया से जितना भी आयात होता था, है ना, वह डायरेक्टली उतरता था कहां पर, भारत, यानी कि संयुक्त भारत की मैं बात कर रहा हूं, यहां पर भारत और पाकिस्तान एक हैं, ये उतरता था कराची बंदरगाह।
परंतु जब विभाजन हो गया तो कराची चला गया पाकिस्तान के पास। अब इंपॉर्टेंट बात यह थी कि यदि हम प्रयास करें तो यहां पर एक मैप के थ्रू मैं आपको समझाऊं कि यहां पर यदि देखेंगे आप तो यह है एक्चुअल में रेड सी वाला पोर्शन, ये हमारा लाल सागर वाला एरिया, या फिर इसको और क्लियर मैं बनाऊं तो यहां पर आपको दिखाई देता है that is Africa महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप से जैसे ही आप नीचे की ओर आते हैं तो यह है साउथ अफ्रीका वाला पोर्शन, यहाँ हॉर्न ऑफ अफ्रीका। अब समझने का प्रयास करिएगा, यह है रेड सी वाला एरिया। जब आप इसी से ऊपर की ओर बढ़ते हैं तो यहां पर आपको पर्सियन गल्फ देखने के लिए मिलेगी। अब ये वाला जो पोर्शन बचा ना, इसे कॉल किया जाता है अरब का प्रायद्वीप। ये है हमारा अरब का प्रायद्वीप। और जब आप इसी में आगे की ओर बढ़ते हैं तो यहां पर आपको भारत देखने के लिए मिलता है। अर्थात अरब के प्रायद्वीप से यदि कोई भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट की गतिविधि करना है तो ये डायरेक्टली कहां आता था, कराची। परंतु ये कराची बाद में चला गया कहां पर, ये कराची था। अब ये कराची चला गया पाकिस्तान के पास। तो सबसे बड़ी समस्या ये थी कि सर अब भारत में यदि मान लीजिए पोर्ट का निर्माण करना है तो ये कहां किया जाए। कारण ये है कि यहां पर दूरी बहुत मायने रखती है, यदि हम मुंबई लाते हैं तो ये दूरी ज्यादा हो जाएगी, तो हमको सिमिलर दूरी चाहिए थी, तो सबसे अच्छा स्थान हमें यह कांडला लगा और इसीलिए हमने इस कांडला पोर्ट का निर्माण किया। दैट इज वाई इसे कॉल किया जाता है विभाजन का पुत्र। कहां पर है ये, तो कच्छ और काठियावाड़ रणों के मध्य में आपको देखने के लिए मिलता है। अब जरा इसके बारे में हम डिटेलिंग कर लेते हैं कि भाई कांडला बंदरगाह के बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। देखो जो जो इंपॉर्टेंट डेटा रहता है मैं वो यहां पर नोट डाउन कर देता हूं, अदरवाइज मैं उसको डायरेक्टली बोलकर आगे निकल जाता हूं। परंतु ऐसा नहीं है कि वह डेटा इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट सब है, आप ध्यान से मेरी बात सुने बस, क्लियर। और पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लीजिएगा geography by Abhishek Kumar Telegram channel से। तो इसे पहली बात तो कॉल किया जाता है सन ऑफ सेपरेशन, यानी कि विभाजन का पुत्र। और ये आता कहां पर है, तो लोकेटेड ये आपको दिखाई देता है कच्छ रण प्लस काठियावाड़ वाले क्षेत्र में, कच्छ रण व काठियावाड़ वाले एरिया में। सेकेंड बात कि जब आप यहां पर नजर मारेंगे तो यहीं पर आपको दिखाई देगा एक क्षेत्र जिसका नाम है जामनगर। जरा ध्यान से देखिएगा कि इसी में आप एक क्षेत्र को भी मार्क करें जिसका नाम है जामनगर। यहां कहीं पर आपको नजर आएगा जामनगर वाला क्षेत्र, है ना। जामनगर gujarat का सबसे फेमस प्लेस यह है जामनगर। और ये बेसिकली जामनगर क्यों फेमस है, क्योंकि यहां पर कांडला बंदरगाह से हम क्या कर रहे हैं, तेल का आयात। और ये तेल का आयात हो कहां से रहा है, तो ये हो रहा है बेसिकली सऊदी अरेबिया वाले पोर्शन से। तो जब यहां पर हम तेल का आयात करते हैं तो याद रखिएगा बच्चों कि यहां एक इंपॉर्टेंट प्लेस भी है जिसे कॉल किया जाता है Jamnagar oil refinery, Jamnagar ऑयल रिफाइनरी। और ये क्यों जानी जाती है, तो याद रखें कि यहां पर जब कांडला पोर्ट में जब भी इंपोर्ट एक्सपोर्ट के थ्रू कच्चा तेल लाया जाता है तो वो रिफाइनरीज के लिए या फिर रिफाइन के लिए होने जाता है कहां पर, इस जामनगर ऑयल रिफाइनरी में। और इस जामनगर ऑयल रिफाइनरी को वर्तमान में कौन ओन करता है, तो याद रखें कि इसे ओन करता है रिलायंस ग्रुप, और यह विश्व की सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी मानी जाती है। कौन सी? जामनगर ऑयल रिफाइनरी को वर्ल्ड की सबसे बड़ी, सबसे बिग ऑयल रिफाइनरी का दर्जा प्राप्त है। इसी के आगे आए हम तो यहीं पर आपको एक और फैक्ट याद रखना है कि 2017 में इसका नाम बदलकर कर दिया गया है दीनदयाल पोर्ट, है ना। ये वाला फैक्ट भी आप याद रखें कि वर्ष 2017 के पश्चात इसे कांडला नहीं अपितु दीनदयाल पोर्ट के नाम से संबोधित किया जाने लगा, दीनदयाल पोर्ट कहा जाने लगा या फिर दीनदयाल बंदरगाह इसे नाम दिया जाने लगा। Is that clear? चलिए आगे की ओर जाते हैं अब हम। तो जो आप इसी में आगे की ओर आते हैं तो अब आपको इस क्षेत्र में देखिएगा, मैं बना रहा हूं, यहां पर ड्रॉ कर रहा हूं, इस क्षेत्र में एक और प्लेस देखने के लिए मिलती है। बेसिकली इस प्लेस को क्या नाम दिया जाता है, तो ये है द्वारका। द्वारिका के बारे में आपने सुना होगा, बस उसी द्वारिका की मैं बात कर रहा हूं। और जब आप इसी द्वारिका से आगे बढ़ते हैं तो समुद्र की ओर आपको एक और प्लेस देखने के लिए मिलेगी, that is Okha port. Clear? इस ओखा पोर्ट को मैं ओपी लिख देता हूं, यह है ओ और पी और ये है हमारी द्वारिका। ठीक है, इसको मैं नोट डाउन करता हूं कि यहां पर ओखा पोर्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। पूछा गया था कि ये ओखा पोर्ट किसके समीप आपको देखने के लिए मिलेगा, तो that is Okha port. ये आपको एटलस में इसकी मार्किंग मिलेगी आवश्यक रूप से, है ना। और साथ में नीचे आता है द्वारका। और जब मैं पेनिनसुलर इंडिया आपको पढ़ा रहा था तो मैंने आपके साथ एक बात डिस्कस की थी कि पेनिनसुलर इंडिया वर्ल्ड का एकमात्र ऐसा स्थान है जो कि कभी भी जलमग्न नहीं हुआ। जब आप पृथ्वी की भूगर्भिक समय सारणी को पढ़ते हैं तो वहां पर आप पाएंगे कि हर पोर्ट सॉरी हर स्थान एक ना एक बार जलमग्न हुआ है। जैसे कि ऑस्ट्रेलिया और साथ में नॉर्थ अमेरिका की जब बात की जाती है तो कहा जाता है कि एक बार जलमग्न हुए और समुद्री वनस्पतियां जब धरातल में आई तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया वाले पोर्शन में इनका आगमन हुआ, है ना। समुद्री वनस्पतियां जब धरातल में आई तो सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया में इनका आगमन हुआ, पश्चात उसके यह पूरे विश्व में विस्तृत दिखाई दी थी। तो याद रखिएगा बच्चों कि इसी प्रकार द्वारका भी कभी ना कभी जलमग्न हुआ था और शायद आप लोग समझ पा रहे होंगे कि मैं कब की बात कर रहा हूं। एक बार ये जलमग्न हो चुकी है और वापस से ये सॉरी जलमग्न हो चुका है और वापस से ये प्रकट आई है। वो द्वारका नगरी इसी का पार्ट थी। Is that clear? अब देखिएगा कि यह पूरा क्षेत्र जो आपको दिखाई दे रहा है ना, इस पूरे एरिया को बेसिकली हम कॉल करते हैं काठियावाड़ तट। ये पूरा का पूरा एरिया काठियावाड़ तट के रूप में जाना जाता है। एक सेकंड में इसको पूरा अच्छे से शेडिंग कर दूं ताकि आप भी ऐसे ही शेडिंग कर पाएं। और फिर यहां पर जो जो इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं मैं उनके बारे में आपको बताना प्रारंभ करता हूं।
इस एरिया में अब आपको नजर आएगा एक और राष्ट्रीय उद्यान। देखो यहां पर क्या था, नारायण सरोवर, यहां पर एक अन्य राष्ट्रीय उद्यान आपको मिलेगा, दैट इज नर सरोवर, नल नल है ना। यहां पर आपको एन, यानी कि अब देखिएगा मैंने ब्लू कलर से इसको इसीलिए मार्क किया है ताकि आप लोग समझ पाए। यहां पर मैं अब एज इट इज वैसा ही ड्रॉ करता हूं कि यह है हमारा नल सरोवर राष्ट्रीय उद्यान। मैंने इसको ब्लू से लिखा था तो आई थिंक आप समझ पाएंगे कि मैंने ब्लू कलर से मार्किंग की थी, तो मैंने यहाँ पर ब्लू से ही नोट डाउन किया। अब आप इजीली समझ सकते हैं, अंडरस्टैंडिंग इतनी हो सकती है कि भाई यहाँ पर मैंने ब्लू से बनाया है तो मैंने ब्लू से यहाँ पर भी ड्रॉ कर लिया, यहाँ पर मैंने ग्रीन से किया था तो मैंने ग्रीन बनाया था। यह हमारा नल सरोवर राष्ट्रीय उद्यान। अब देखिएगा कि इसी काठियावाड़ वाले क्षेत्र में आपको कुछ एरिया देखने के लिए मिलेंगे, या फिर मैं यूं बोलूं कि कुछ पहाड़ियां आपको मौजूद देखने के लिए मिलेंगी। और कौन सी हैं ये पहाड़ियां, तो ये सबसे पहले एटलस यदि आप लेकर बैठे हैं तो मार्क करी, मार्किंग करिएगा, बारदा पहाड़ी, मांडव पहाड़ी, गिर पहाड़ी और गिरनार पहाड़ियां, है ना। ये पहाड़ियां कैसे हैं, इनका क्रम कैसा है, तो यहां पर आपको सबसे ऊपर देखने के लिए मिलती है बारदा पहाड़ी, क्लियर, मांडव पहाड़ी, गिर पहाड़ियां और गिरनार पहाड़ियां। और इसी के मध्य वाले एरिया में, अर्थात दैट इज इस वाले भाग में आपको राष्ट्रीय उद्यान दिखाई देते हैं। और इन्हें क्या कॉल किया जाता है बच्चों, इन्हें कहा जाता है गिरवन राष्ट्रीय उद्यान। और यह गिरवन राष्ट्रीय उद्यान वाला एरिया बेसिकली किस लिए जाना जाता है, तो देखिए मैं पहले इनकी नेमिंग कर दूं कि जब आप यहां पर आएंगे तो ये है हमारी बारदा पहाड़ी, दैट इज बारदा पहाड़ियां। बारदा पहाड़ी के नीचे इनका ऑर्डर आपको याद रखना है ना, इनका ऑर्डर आपको एसेंशियल रूप से याद रखना है। कारण यह है कि एग्जाम में ये ऑर्डर से भी आपसे क्वेश्चन कर लिए जाते हैं कि इनको उत्तर से दक्षिण या फिर पूरब से पश्चिम के क्रम में जमाइए। तो ये जब ही हो पाएगा जब आपने अपने हाथ से इन मैपिंग को देखा होगा या फिर आप मुझे इस मैपिंग को बनाते हुए देख पाएंगे। क्लियर, दैट्स वाई मैं इसको वीडियो में बनाता हूं। फिर आता है यहां पर गिरनार पहाड़ियां। अब जरा आप ध्यान से मेरी बात सुनिएगा कि यहीं पर आपको एक राष्ट्रीय उद्यान भी देखने के लिए मिलेगा। और कौन सा है ये राष्ट्रीय उद्यान, तो इसी मध्य वाले भाग में देखिएगा, ये जो मध्य वाला पोर्शन आपको नजर आ रहा है। अब इस मैप को मैं थोड़ा सा साइड कर लेता हूं, इज दैट क्लियर ना, यहां पर ताकि मुझे लिखने के लिए स्पेस मिल जाए। यहां पर आपको दिखाई देता है एक एरिया और इसे कॉल किया जाता है बेसिकली, जस्ट अ सेकेंड, इसे कहा जाता है गिरवन राष्ट्रीय उद्यान वाला क्षेत्र, गिरवन नेशनल पार्क। अब यदि हम बात करें इस गिरवन नेशनल पार्क की, तो देखिएगा कि हमने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत में यह देखा था कि एक्चुअल में महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत में कुछ असंबद्धताएं थी, है ना। और उन असंबद्धताओं के अकॉर्डिंगली हमने सबसे पहली असंबद्धता देखी थी लायन के संदर्भ में, अर्थात शेरों के कंटेक्स्ट में। और ये क्या असंबद्धता भाई, तो जब दो चीजों का आपस में कोई रिलेशन नहीं होना चाहिए था परंतु निकल के आता है, उसे कॉल किया जाता है असंबद्धता। यानी कि आप समझ पा रहे हैं हम कैसे पढ़ रहे हैं, एक टॉपिक उठा रहे हैं, एक टॉपिक के अंदर कितने डायमेंशन हो सकते हैं, उस पूरे डायमेंशन को कवर अप करने का प्रयास कर रहे हैं। एक थ्योरी का या फिर एक प्लेस का जितने भी डायमेंशन हो सकते हैं, जितने भी डायमेंशन कवर हो सकते हैं, उन सभी को कवर अप कर रहे हैं। तो याद रखिए आपको ये इसेंशियल रिक्वायरमेंट रहेगी कि भाई आप इन पूरे वीडियोस को ध्यान से देखें। इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि अभी तक मैंने जितने भी टॉपिक पढ़ाए हैं एक बार आप उनको जाकर अवश्य देखिएगा। तो चलो मैं यहां पर बात करता हूं, मैंने blue colour sorry pink colour से बनाया हुआ है, तो पिंक कलर से मैं इसको ऐसे डिकोड कर देता हूं ताकि आपको अच्छे से अंडरस्टैंड हो सके, है ना, क्योंकि वहां पर उतनी प्लेस नहीं है। तो यह क्षेत्र जाना जाता है बेसिकली अपने एशियाटिक लॉयंस के लिए, है ना। याद रखें कि विश्व में कई प्रकार के शेर पाए जाते होंगे, परंतु यदि हम बात करते हैं तो यहां पर आपको एशियाटिक लॉयन देखने के लिए मिलते हैं इस गिर नेशनल पार्क वाले एरिया में। और इन लॉयंस का नेचुरल हैबिटेट कौन सा होता है, तो ये उष्णकटिबंधीय घास के मैदानों में निवास करते हैं। अर्थात एक बात तो क्लियर है कि भाई यहां पर घास के मैदान पाए जाते हैं, वो भी उष्णकटिबंधीय, और इनको क्या कॉल किया जाता है, बन्नी घास के मैदान। तो ये लायन का नेचुरल हैबिटेट निकल कर आता है, लायंस का ये नेचुरल हैबिटेट है, एक बात। और हैबिटेट होने का क्या अभिप्राय है, तो वर्ल्ड में यह कहीं और नेचुरली आपको देखने के लिए नहीं मिलता। हाँ, बाकी स्थानों पर, जितने भी स्थानों पर यह विश्व में पाया जाता है लॉयन, इसको माइग्रेट करके या फिर इसको इसकी स्मगलिंग करके वहां तक पहुंचाया गया है, परंतु इसका नेचुरल हैबिटेट आपको वर्ल्ड में दो स्थानों पर ही देखने के लिए मिलेगा। और कौन से हैं ये दो स्थान, तो एक आता है अफ्रीका वाला एरिया, अर्थात अफ्रीका में जो घास के मैदान आपको देखने के लिए मिलेंगे, जिन्हें बेसिकली कॉल किया जाता है सवाना घास के मैदान, और साथ में इंडिया में यह गिर राष्ट्रीय उद्यान वाले क्षेत्र में आपको मौजूद दिखाई देते हैं यह शेर। Is that clear? इसलिए ये इंपॉर्टेंट प्लेस मानी जाती है गिर राष्ट्रीय उद्यान वाली। ठीक है, आपके मन में यदि ये आ रहा हो कि भाई ऐसा हम कैसे मालूम चलता है कि भाई ये स्मगलिंग के थ्रू ले जाए गए हैं, तो ये हम नहीं बोल रहे हैं, ये यूरोपियंस की बुक्स से हमें वास्तविकता में जानकारी मिलती है। क्लियर? कारण यह था कि यूरोपियंस ने एक समय पर पूरे विश्व पर राज किया, तो जहां जहां उनका उपनिवेशवाद था वहां से उन्होंने, जैसे हमारे यहां से कुल मिला के कोहिनूर ले गए ना, बस वैसा ही आप समझिए कि वहां से शेर को एक स्थान से दूसरे स्थान पलायनित किया। और ये क्यों किया था, तो अपना आधिपत्य स्थापित करने के लिए कि बेसिकली अंग्रेज इतने पावरफुल हैं, उनके पास एक ऐसा जीव है जो कि वर्ल्ड में और कहीं पर भी निवास नहीं करता या फिर वर्ल्ड में और कहीं पर भी नहीं मिलता है। Is that clear? जब आप इसी के नीचे आते हैं तो अब आप देखिएगा कि यहां पर और भी कई इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं, इनकी भी मैं मार्किंग कर देता हूं। जब आप यहीं पर नीचे आएंगे तो देखिएगा यहां पर कहां? इस वाले एरिया में आपको एक और इंपॉर्टेंट प्लेस देखने के लिए मिलेगी, दैट इज इसे कॉल किया जाता है दीव। इसे क्या कहा जाता है? इसे कॉल किया जाता है बेसिकली, यहां पर मैं दी लिख रहा हूं, है ना, और नीचे मैं इसको पूरा लिख देता हूं D D I U, Diu. Clear. अब आगे की ओर जाते हैं। जब आप आगे बढ़ेंगे तो यहां पर और भी कई इंपॉर्टेंट प्लेस कुछ इस प्रकार से देखने के लिए मिलेंगी कि यहां पर एक कस्बा है जिसका नाम है खंबात, है ना, ये कस्बा कहलाता है खंबात, और इसी खंबात नामक कस्बे के नाम पर इसका नाम पड़ा है खंबात की खाड़ी। Is that clear? यह है के यानी खंबात। खंबात के जस्ट पीछे यहां पर नजर आएगा आपको अमूल नामक एक स्थान। क्लियर? अमूल दूध पीता है इंडिया, बस वही वाला अमूल। तो ये है खंबत और ये है हमारा अमूल। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, तो ये आनंद नामक है ना, तो ये आनंद मिल्क यूनियन लिमिटेड का यहीं पर आपको मुख्यालय देखने के लिए मिलेगा। क्लियर? यदि एटलस में मार्किंग कर रहे हैं आप तो बहुत अच्छी बात है। ये वाला क्षेत्र है हमारा खंबात वाला एरिया, खंबात, और प्लस यहां पर मैं लिख देता हूं आनंद। Is that clear? अब इसके नीचे की जो मार्किंग बची हुई है उसको हम बेसिकली कवर अप करेंगे कहां पर, इस पूरे महाराष्ट्र वाले रीजन में। क्लियर? तो इसको इसके आगे यानी कि अब आपका बचा हुआ है बेसिकली भरूच वाला क्षेत्र है ना, जहां पर ताप्ती नदियां और सूरत वाला एरिया, तो उसको हम कहां पर कवर अप करने का प्रयास करेंगे, महाराष्ट्र वाले रीजन में। अच्छा, मैं यहीं पर आपको कवर अप कराता हूं। यदि मान लीजिए यहां पर स्पेस की कोई प्रॉब्लम हो जाती है तो आप उसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे। I think मैं ऐसा मानकर चल रहा हूं। Is that clear? तो यहां पर अब मैं मार्किंग कर देता करते जाता हूं और उसके बारे में जो जो इंपॉर्टेंट डेटा होगा मैं यहां पर पुट कर दूंगा। क्लियर है भाई? तो जब आप यहां आते हैं तो देखिएगा एक और प्लेस हमें मिलती है जिसे कॉल किया जाता है भरूच। यहां पर आपको दिखाई देगी सूरत, और फिर जब आप इसी से नीचे आएंगे तो यहां पर आपको नजर आएगा दमन। ठीक है, ये दीव और दमन। तो दमन और दीव भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है। मैंने क्या बताया, यहां पर नजर आता है आपको भरूच वाला रीजन। जस्ट अ सेकेंड, ये है हमारा भरूच वाला क्षेत्र। भरूच के पश्चात यह है सूरत वाला एरिया और यह है दमन वाला क्षेत्र, है ना। अब मैं दमन को वहीं पर नोट डाउन कर देता हूं। कारण यह है कि यह भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है, that is D A M A N, पता होगा ना, दादर नगर हवेली दमन दीव, है ना। पहले ये अलग अलग हुआ करते थे, फिर इनको एक कर दिया गया। ठीक, ये लद्दाख के केंद्र शासित प्रदेश बनने के पश्चात। तो यहां पर मैं इसको नोट डाउन कर देता हूं कि दैट इज भरूच. भरूच कई बार इसको बरूच भी कहा जाता है। यहां पर नर्मदा नदी अपना मुहाना बनाती है और दैट इज सूरत, यहां पर आएगा सूरत वाला एरिया। Is that clear?
तो ये दोनों ही प्लेसेस बेसिकली बहुत ज्यादा फेमस हैं। जैसे कि यहाँ पर टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज या फिर वस्त्रोद्योग के लिए मेनली जाना जाता है क्या, ये सूरत वाला रीजन। अब याद रखिएगा कि यहां पर हमारे दो मैदान समाप्त हुए हैं, अर्थात एक हमने अध्ययन किया किसके बारे में, कच्छ रण के बारे में, और एक हमने अध्ययन किया है यहां पर काठियावाड़ के बारे में। यहां पर दोनों को मैंने बहुत अच्छे समझाने का प्रयास किया है। यदि फिर भी मेरा कोई पॉइंट खाली रह गया हो या फिर किसी पॉइंट को मैंने टच नहीं कर पाया है तो वहां पर इसको मैं अगले वीडियो में करूंगा। वैसे कुछ रह नहीं गया है, यहां पर मैंने सब कुछ यहां पूरा अच्छे से कवर अप कराया है। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स दें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करने का प्रयास करें, ताकि मैं और ऐसे ही अच्छे वीडियो आपके लिए लेकर आ सकूं। क्लियर? यदि पसंद आता है तो अपना पॉजिटिव रिस्पॉन्स यहां पर जरूर देकर जाएं। और यदि P2I बैचेस में आप ज्वाइन होना चाहते हैं तो मेरा कोड के साथ आप जल्द ही इन बैचेस का पार्ट बन सकते हैं। शाम को छह बजे से मेरी एप्लीकेशन पर क्लास रहती है, आप वहां पर मेरे साथ ज्योग्राफी को बड़े ही ईजी मैनर में कवर अप कर सकते हैं। धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.